तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ पुआ की रेसिपी, जो खाने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है और हेल्दी भी होता है। इसको मैंने गेहूँ के आटे से बनाया है। तो बिल्कुल वीडियो को स्किप मत करिएगा, हमारे साथ वीडियो में बने रहें। तो चलिए रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। नमस्कार, Rani kitchen में स्वागत है। तो गेहूँ का आटा हमने लिया है, यहाँ पे एक कप गेहूँ का आटा लिया है। आप कोई भी मेजरमेंट के लिए कप या कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे एक कप से थोड़ा सा कम हमने चीनी का इस्तेमाल किया है। तो इसमें डाल देते हैं दोनों चीज़ों को। और आधा कप हमने दूध लिया है। दूध को अच्छा सा उबाल करके थोड़ा सा गाढ़ा कर लिया है फ्रेंड्स। इसके बाद हमने दूध को लिया है। बहुत ही टेस्टी पुआ लगता है। तो मैं इस पुए को बिना सूजी के साथ बना रही हूँ, तो काफ़ी टेस्टी होता है और नुकसान भी नहीं करता है। तो सारी चीज़ों को अच्छे से पहले हमें मिला लेना है। तो दूध एक साथ पूरा नहीं डालना है फ्रेंड्स, थोड़ा-थोड़ा दूध डालना है। तो सबसे ज़्यादा मेहनत का काम होता है फ्रेंड्स पुआ को फेंटना। पुआ को जितना ही फेंटेंगे उतना ही आपका पुआ जो है सॉफ्ट और फ्लफ़ी बनेगा। तो देखिए एक साथ हमने दूध नहीं डाला है, थोड़ा-थोड़ा दूध डालते जाना है और इसको फेंटना है। तो देखिए दूध मैंने डाल दिया है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। तो इसको फेंट करके तैयार कर लेते हैं। तो होली आने वाली है फ्रेंड्स, होली में पुआ ज़रूर बनता है। तो मैं गेहूं के आटे का ये पुआ बनाना आपको बता रही हूँ कि कैसे आप झटपट से आसान तरीके से पुआ को बना करके तैयार कर सकते हैं। काफ़ी सॉफ्ट और काफ़ी टेस्टी लगता है खाने में। तो ये देखिए हमने अच्छे तरीके से इसको फेंट लिया है। अब इसमें डाल देते हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो हमने किशमिश और बादाम को काट करके इस तरह से ले लिया है। आप जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद करते हो उसको डाल दें और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देते हैं। तब तक हम गैस पे कढ़ाई रख के इसमें तेल जो है गर्म होने के लिए रख देते हैं, ताकि तेल इधर गर्म होता रहेगा। तो ये लीजिए 10 मिनट हो गया है, काफ़ी अच्छे तरीके से फूल गया है आटा। ज़्यादा देर रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसको अच्छे तरीके से 10-15 मिनट तक फेंटा है लगातार। काफ़ी फ्लफ़ी हो गया है, देखने से ही पता चल रहा है। तो बिल्कुल तैयार हो गया है। थोड़ा सा बैटर गाढ़ा हो गया है फ्रेंड्स, थोड़ा सा दूध इसमें और डाल देते हैं और इसको फेंट लेते हैं। ज़्यादा हमें पतला घोल नहीं चाहिए, जैसा कि हम अगर कलछी से गिराएं तेल में तो अच्छे से गिरना चाहिए, तो उस तरह का हमें बैटर चाहिए।
थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था बैटर, इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा दूध डाल दिया है। आप दूध की जगह पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन दूध से थोड़ा सा काफ़ी टेस्टी लगता है पुआ खाने में। तो ये देखिए आराम से गिर रहा है। तो बैटर बिल्कुल रेडी है। तो कलछी ले लेते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से ही गिर रहा है। बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए हमें पुआ बनाने के लिए, ज़्यादा गाढ़ा बटर इसका नहीं चाहिए। तो चलिए बना लेते हैं फटाफट से पुआ। तो आँच हमने बिल्कुल लो पे रखा है अभी। इसमें पुआ डाल देते हैं। तो एक ही साथ इस तरह से गिराना है, बार-बार नहीं गिराना है। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा तेल हम इस तरह से कलछी से थोड़ा सा ऊपर भी डाल देंगे ताकि ऊपर भी अच्छे से सिक जाए। इसके बाद हम इसको पलटेंगे। तो देखिए आप काफ़ी अच्छे से फूल गया है, ये ऊपर भी आ गया है। तो इसको पलट देते हैं। तो ये देखिए पुआ अच्छे से कलर भी चेंज हो गया है। तो इसको निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से हमें बाकी पुआ को बना करके तैयार कर लेना है। तो पुआ बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, अगर कुछ बातों का ध्यान रखेंगे। बैटर ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, और इसको अच्छे से फेंटना बहुत ज़रूरी है, तभी पुआ आपका फूला फूला और मुलायम बनेगा। तो इस बात का ध्यान रखेंगे तो पुआ भी आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो ये देखिए हमने बना करके तैयार कर लिया है। तो सारा पुआ हमने बना लिया है।
तो होली में तो पुआ बनता ही है फ्रेंड्स, तो आप इस तरह आटे का पुआ बनाएँ तो काफ़ी हेल्दी होता है और काफ़ी झटपट से बन के तैयार भी हो जाता है। तो ये देखिए सारा पुआ हमने बना करके तैयार कर लिया है। तो इसको निकाल लेते हैं। तो ये लीजिए सारा पुआ तैयार है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया बना है फ्रेंड्स। तो आप भी ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। वीडियो कैसा लगा comment में ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।